पंजाब पांच नदियों की जमीन इसके भुगोल से जुड़ी है सतलुज, ब्याज, रावी, चिनाव और जेलम नदियान लेकिन राजी के तीन शेत्र ऐसे हैं जिनहें नदियों ने अलग किया है और यही राजी की राजनीती की एक तस्वीर भी दिखाते हैं पूरे चुनावी मौसम में आप मालवा, माजहा और दुवाब के बारे में सुन रहे हैं पंजाब का राजनीतिक चित्र दिखाने वाले तीन शेत्र, तीनों शेत्र की अपनी एक समाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पहचान है पंजाब का माजहा रावी और ब्यास के बीच में पढ़ता है फिर शिरू होता है दुवाब जिसका शाब्दिक मतलब है दो नदियों की बीच की भूवे ये ब्यास से शिरू होकर सतलुच तक पहला हुआ है सतलुच से आगे मालवा का इलागा है जो तीनों में सबसे बड़ा है सबसे पहले मालवा शेत्र पर एक नज़र डालते हैं मालवा राजनीतिक वर्चस्व पंजाब की 117 विधानसभा सीटों में से 79 इसे इलाकी से आती है और ये सबसे बड़ा इलागा है राजी के दो मुख्यमंत्रियों को छोड़ कर सब भी इसी शेत्र से रहे हैं मौजूदा मुख्यमंत्री चन्नी पूरव सीम कैप्टन अमरिंदर सिंग और बादल मालवा शेत्र से हैं साल 2017 में कॉंग्रिस ने 79 में से 40 सीटे जीती आपने शेत्र में 18 सीटे जीत कर राजी की राजनिती में धमा के दार शिरुवात की परमपरिगर में अकालियों ने अपनी जमीन खो दी और मालवा में वो सिर्फ 8 सीटे ही जीत सके आपने 2014 में मालवा शेत्र की सभी 4 लोगसभा सीटों पर जीत हासिल की थी मालवा साल भर चलने वाले क्रिशी आंदोलन का केंद्र भी रहा पंजाब युनिवर्सिटी की स्टडी के मुताबिक विरोध प्रदर्शन के दरान जान गवाने वाले 700 खिसानों में से लगभग 80 प्रतिशत मालवा शेत्र से ही थे यहां जमीन को लेकर असमानता है बड़े जमेदार सैकडों एकर जमीन लिए बैठे हैं जबकि जादतर आबादी के पास छोटी जोथ है माज़ा जहां धर्म और राजनीती साथ है माज़ा शेत्र पाकिस्तान से लगा हुआ है और ये रावी और ब्यास नदियों के बीच है माज़ा का अर्थ है बीच में विभाजन से पहले और विभाजित पंजाब का ये केंद्र हुआ करता था 25 विधान सभा सीटों के साथ माज़ा राज्य में पंथ या धार्मिक राजनीती का केंद्र है अम्रिटसर में स्वर्ण मंदिर और पाकिस्तान में दर्बार साहिब को जोडने वाला करतारपूर कोरिडॉर यही है ये शेत्र परंपरागत तोर पर अकाली दल का गढ़ रहा है लेकिन 2017 में हालाद बदल गए 2017 में कॉंग्रिस ने 22 सीटे जीती और शिरोमणी अकाली दल सिर्फ दो सीटे जीत कर हाशिये पर आ गई आप अभे तक इस शेत्र में खाता नहीं खोल सकी है सतलो जो ब्यास के बीच स्थित दुवाब जिसका अर्थ होता है दो नदियों के बीच की भूमी अपनी उपजाओ जमीन और एनाराई का गड़ होने के कारण ये राज्य का सबसे सम्रद हिस्सा है 23 विधान सभा सीटों के साथ ये पंजाब में राजनितिक रूप से सबसे छोटा शेत्र है दलित वोटों के मामले में ये सबसे एहम शेत्र है यहां की सीटों पर अनुसूची जाती का वोट 25 प्रतिशत से 75 प्रतिशत तक का है पंजाब की कुल अबादी में दलितों की संख्या 32 फीजदी है जो देश के किसी भी राज्य में सबसे ज़्यादा है देरों का केंदर भी यही है दलित पुनर जागरन की शिरुवाद भी यही से हुई यहां की अनुसूची जाती की आबादी बहतर शिक्षत अधिक सम्रिध है और उसमें समाजिक रूप से आपसी जुडाओ है 2017 में कॉंग्रिस ने अपने इस गढ़ में 15 सीटे जीती पांच सीटे अकाली दल को मिली थी और दो सीटों पर आपको जीत मिली थी